नमस्कार, सफर डियनेक्स, 36 गड़, 36 गड़ प्रकृती की ऐसी कृती जिसे कुदरत ने अपने हाथों से सुन्दरता नमाजी है हिंदुस्तान के हिर्दा इस्थल में विराजित, 36 गड़ की पहचान, शान और सुन्दर प्रदेश की है यहां की संस्कृती में भाईचारा, भूलापन और सच्चापन जलगता है यहां का रहन सहन साधारन, किन्तु समाज जहां का व्यक्तित तो है असाधारन तीजगड की धरा को इश्वर ने वहमुल लिखनीजों के साथ साथ सुन्दर, वन, उपुवन एवं वनोपज की सम्रिद्धि प्रदान की है सम्रिद्ध, 36 गड़ की धरा के धारमिक, सांस्कृतिक एवं एतिहासिक धरोहरों को जानने के साथ साथ प्राक्रितिक इस्थलों पर हमारा और आपका सफर डिएनेक्स मध्य प्रदेश से अलग हुए 21 वर्षी या प्रिथक 36 गड़ राजी की तरुनाई के संग के सफर में चलने से पुरू इसके इतिहास पर एक नजर एतिहासिक सम्रिद्धी वाली धरा 36 गड़ भगवान राम का ननिहाल हर्थात माता कौशल्य की जन्मभूनी प्राचीन काल में कुशावर्थ दक्षन कौशल राजी की राजधानी धार्मीक नगरी रतन पुरूआ करती राम वन गमन पर शोद करने वाले इतिहास कारों की माने तो भगवान राम अपने वनमास काल की अधिकान सवधी 36 गड़ की धरा पर ही ब्यतीत किये धार्मीक और इतिहासिक धरोहरों की समरिद्धी वाले 36 गड़ की धरा में है इस्थल मैन पाट मैन पाट, 36 गड़ का शिमला जहाँ पानी नीचे से उपर की और बहता है सरगुजा जिले का एक छोटा सा गाउं जहां से उद्गमित होती है मांड नहीं इस इत्थल को लोग बहते हैं, 36 गड़ का शिमला आपके कूदने से कांपती है धरती, यदि कोई आपसे कहे तो आपसे मजाक समदेंगे लेकिन 36 गड़ के मैन पाट में हैं या मजाक नहीं आपके कूदने से यहां की धरा कांपती है यहां की धरा पर पानी का बहाओ नीचे के बजाए उपर की और रहता है जुदरत की आश्चर जनक्रिती मेन पाट बैज्यानिक्ता के साथ मेन पाट के आश्चर जनक सत्य से आज इस वीडियो में रोगरू करा रहे हैं आपको हम 36 गड की शिमला से 36 गड के शिमला के नाम से ख्याती प्राप्त सरबुजा जिले के मेन पाट में अध्युक प्राक्रितिक संदर के साथ विभिन बोली भाषायम संस्कृतियों का भी संदर है मांजी मन्जवार पहाडी कोरवा आदिवासियों याद्वों तथा तिब्बती भाषा बोली और संस्कृति का मेल मेन पाट को अनुखा बनाते है मेन पाट 36 गड के उत्तरी छेत्र में इस्थित एक पाट छेत्र है यह बिंध रेंज पर समुद्र तल से करीब 3500 फिट की उचाई पर इस्थित्र है 407 वर्ग किलोमेटर में फैला पूरा पाट छेत्र हर्याली जरने नदी खनीज पदार जैसे प्ताक्रितिक संसाद्मों के अनमोल भारों से भरा पूरा है मेन पार्ट में तिब्बती कैम गुद्धिष्ट मंदिर तथा अद्विती जलवाईू प्रशिद हिल इस्टेशन शिमला का हिसास कराते हैं चलिए आपको अब रोगरू कराते हैं खुबसूरत मेन पार्ट में सित आश्चेर जनक लोसे हैं मेन पार्ट बहुत खुबसूरत परियटा जिस्टर है यहां आपको हर तरफ फरियाली, जंगल, नदिया, जर्ने नजर आएंगे यह इस्थान लोगों को काफी पसंद आता है यहां मौजूद खुबसूरत वादियों और जर्नों के कारण यहां का मौसम गर्मियों में भी काफी खंडा रहता है उधने पर हिलती है धर्टी मेन पार्ट के पास जलजली नाम का एक स्थान है यहां लगभग तीन एकड़ एसी जमीन है जो काफी नर्म है और इस पर कूदने पर ऐसा प्रतीत होता है कि धर्टी हिल रही है, इस्थानी लोगों का मानना है कभी इस इस्थान पर कोई जल स्रोत मौजूद रहा होगा और बाद में यह इस्थान उपर से सुग गया है, लेकिन अंदर जमीन दलदली रह गई जिसके कारण ऐसा होता है और इसी के कारण इसका नाम भी जल जली पड़ गया, लेकिन इसकी बैज्ञानिकता कुछ अलग ही कहती है बैज्ञानिक क्या कहता है इसके बारे में, बैज्ञानिकों का कहना है कि प्रिथ्वी के आंतरिक दबाव और पोर इश्पेस अधात खाली स्थान में शॉलिट के बजाए पानी भरे होने के कारण यह स्थान दलदली और इस्पंजी लगती है जब भी कोई व्यक्ति उस स्थान पर कूटता है तो जमीन दब जाती है और फिर वापस पुराने शुरूप में वापस आ जाती है बैग्यानिकों को कहना है कि मैन पार्ट में मौझूद इस विशेष जगह में गुरुत्वा कर्स्वन बल्द से कहीं ज्यादा प्रभावी मैगनेटिक फिल्ड है जो पानी या गाड़ी को उपर की तरफ खीचता है हम आपको बता दे भारत में ऐसी जगह 5 और पूरी दुनिया में 64 ऐसी जगह है जहां इसी तरीके की मैगनेटिक फिल्ड है मैन पार्ट की इस विशेष तक पुरुकाल में लोग भूतिया मानते हैं और यहां आने वाले परियटकों की शंक्षा में लगतार जाफा हो रहा है मैन पार्ट की एक और खुबसूरती पर नजर दालें सरभंजा फाल मैन पार्ट में मान नदी पर सरभंजा फाल इस्थित है यह इस्थान इको पॉइंट यह टाइगर पॉइंट के नाम से फेमस है जिला मुक्षाल अंबिकापूर से यह इस्थान 45 किलोमेटर की दूरी परिस्थित सरभंजा फाल की खुबसूरती भी परियटक लोग नहारते ही रह जाते हैं यह थी 36 गड़ के मैन पार्ट की खुबसूरती 36 गड़ की राजधानी राइपूर से मैन पार्ट की दूरी करीब 390 गिलोमेटर है यहां पहुँचने के लिए आपको राइपूर से जिला मुक्षाले अंबिकापूराना होगा अंबिकापूर पहुँचकर आप टेक्सी या बस से यहां पहुँच सकते हैं बारिश के मौसम को छोड़ कर आप कभी भी यहां आ सकते हैं मैन पार्ट पहुँचने के लिए घुमाओदार रास्ते के दोनों और भरे भरे प्रिक्ट बड़ी बड़ी चट्टाने और खाई यहां रोमाँच का हैसास कराते हैं यदि आप भी रोमाँच का हैसास करना चाहते हैं तो फिर देर किस पात की आज ही तै कर लीजिए अगली यात्रा मैन पार्ट की